राधे राधे, जय श्री कृष्ण। अरे, ये क्या बना दिया आपने? ना तो इसमें सब्ज़ी की ज़रूरत, ना इसमें चटनी की ज़रूरत। सोचा भी नहीं था कि ऐसा नाश्ता बनेगा। जी हाँ, पड़ोसी भी पूछने लगे कि कैसे बनाए। तो बस फिर क्या, वीडियो शुरू करते हैं। मैंने एक पैन लिया, पैन में ऑयल चढ़ा है, इसमें लंबा लंबा प्याज काट लिया। प्याज मैंने एक लिए, प्याज बड़ी है, छोटी हूँ तो दो ले लें। और मैंने एक टमाटर ले लिया है, टमाटर को भी लंबा लंबा चॉप किया है। इसमें जितनी भी चीज़ डालनी है ना, वो लंबी ही लंबी काटनी है, बड़ी बड़ी। ज़्यादा तो चीज़ कुछ नहीं है, कम ही सब्जियाँ डालूँगी मैं। तो बस इसमें हम थोड़ा सा धनिया पाउडर की क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे। मसाले सिंपल रहेंगे, सिर्फ धनिया, हल्दी और मिर्ची, स्वाद के अकॉर्डिंग नमक, टमाटर, प्याज और इतना बेहतरीन नाश्ता बनने वाला है। ये मेरे पास बथुआ क्या था, आज मैंने फ्रिज खोला था, बथुआ बहुत सारा मेरे पास पिसा हुआ रखा था, तो मैंने सोचा आज नाश्ता क्यों ना मैं बथुआ का बनाऊँ। तो जी हाँ, ये बथुआ ही का नाश्ता है। एक कप भर के मैंने ले लिया सूजी। क्या ले ली? सूजी। ये मेरे पास छाछ था, तो छाछ भी रखा था, थोड़ा सा खट्टा छाछ है, ज़्यादा खट्टा नहीं चाहिए, तो मैंने एक कप छाछ भी डाल दिया और उसमें एक कप पानी डाल दिया। जो नाश्ता बना रहे हैं वो सूजी से ही बना रहे हैं। किसे बना रहे हैं? सूजी से। सूजी को मैं अच्छे से घोल दूँगी, क्योंकि सूजी फूलती है ना, इसीलिए मुझे ये पहले ही बना के रखना पड़ता है। स्वाद के अकॉर्डिंग नमक रखें, जैसा आप नमक खाना चाहते हैं आप उस हिसाब से रखें। नमक का लेकिन ध्यान से ही रखना है, क्योंकि हमने प्याज टमाटर की स्टफिंग बनाई थी ना, उसमें भी नमक था, तो नमक का विशेष ध्यान रखें। सूजी के घोल को मैंने दो भागों में डिवाइड कर लिया है। अब एक में मैं डालूँगी ये बथुआ पिसा हुआ, दूसरे को मैं सिंपल रखूँगी। आप देख पा रहे हो, ध्यान से देखना, इसमें मैंने डाल दिया है बथुआ, पूरा बथुआ इसके अंदर डाल दूँगी ताकि ये बहुत अच्छा हरे कलर का पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। क्वांटिटी दोनों सेम करी है मैंने, दो भागों में बांट लिया है। जिस बर्तन में पकाना है उसको मैं पहले से ग्रीस कर लूँगी, क्योंकि एक प्रोसीजर बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ता है। साइड में मैंने पानी भी रख दिया है चढ़ाने के लिए। अब इस बैटर में मैं डालूँगी इनो। जिस बैटर को मैं पहले डालना है उसमें हमने सबसे पहले डालेंगे इनो, और इनो डालते ही आपको इसको वेट बिल्कुल नहीं कराना है, इसको जल्दी फटाफट से बर्तन में ट्रांसफ़र करके इसको हमें जल्दी ही गैस के ऊपर रखना है, ताकि ये इसकी इनो की गैस बाहर नहीं हो जाए। तो आप देख पा रहे हो इस भगोने में मैंने पहले से ही पानी रख दिया है। जी हाँ, और स्टैंड डाल के रखना है। अगर आपके पास स्टीमर हो तो आप उसमें भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास तो स्टीमर था ही नहीं। मैंने इसको भगोने में सिंपल तरीके से बना रही हूँ। सिंपल चीज़ें तो सिंपल तरीके से बना रही हूँ, और ऊपर से इसको ढक देते हैं। तो आप देख पा रहे हो ये सब्जी भी तब तक ठंडी होगी। सब्जी नहीं यार, टमाटर प्याज की चटनी है। क्या है? टमाटर प्याज की चटनी, बहुत शानदार बनने वाला है। तो आप देख पा रहे हो इसको मैं ना क्या करूँगी, ये ना अच्छा पक चुका है हमारा ये सूजी का बैटर, इसके ऊपर से हम डालेंगे जो टमाटर प्याज की चटनी से तैयार करी थी ना, या सब्ज़ी कह लो या चटनी बोल दो, इसको मैं चारों तरफ़ से अच्छे से फैला दूँगी। आप बहुत अच्छे से ध्यान से देखना मैं कैसे कर रही हूँ। मैं बना रही हूँ ना, आप वैसे ही फॉलो करोगे ना, आपका भी मेरे जैसा ही नाश्ता बनने वाला है। तो हमने जो सूजी का अलग बैटर रखा था तो आपको इसमें इनो ही डालना है। इनो का पूरा पैकेट है ना आधे आधे भगवा में डाल दोगे ना, दोनों के लिए बराबर हो जाएगा। तो बस इसमें भी मैंने इनो डाल दिया तो ऊपर से हम इस सूजी के बैटर को भी डाल देंगे। तो हमारे पास क्या है, तीन लेयर हो जाएँगी। कौन सी? तीन लेयर, एक बथुआ वाली, एक सब्जी वाली और एक सूजी वाली। बहुत मस्त नाश्ता बनने वाला है। वीडियो पूरा देखोगे ना तो समझ में आएगा। ऊपर से हरा भरा धनिया बारीक बारीक कटिंग करके, देख रहे हैं ना आप, बस ऐसे ही जैसे मैं बना रही हूँ वैसे बनाना। थोड़ा सा इसमें डालेंगे मिर्ची पाउडर। बस इसको पकने के लिए पाँच मिनट के लिए और छोड़ देते हैं। चेक कर लेते हैं उस बीच में कितना पका है। देखती हूँ चक्कू डाल के कितना क्लीन आता है। अरे वाह, क्या बात है, ये तो पूरा क्लीन आया है। तो बस हमारा पूरी तरह से पक चुका है। मैं इसको हाथ से टच भी करती हूँ। अब इसे हम है ना दूसरे बर्तन में ले लेते हैं, लेकिन शर्त ये है कि आपको एकदम इसको डिमोल्ड नहीं करना है। इसको है ना आप थोड़ा दो मिनट के लिए ठंडा हो जाने देना है, उसके बाद इसको आप निकालना। तो पहले हम साइड की किनारियों को निकाल देते हैं। अब इस प्लेट में ना मैं पलट लेती हूँ। देखना इसका मैजिक क्या मस्त निकलने वाला है। हम्म देख रहे हो? आहा, नहीं दिखाई दिया ना? टैप टैप करके ये निकलता है जादू का डिब्बा। ओ वाह, कितना सुंदर लग रहा है यार, बहुत मस्त लगता है। खाने में तो इतना जूसी था, कोई कह भी नहीं सकता है कि ये हमने तीन लेयर का ढोकला बनाया है। जी हाँ, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना, seema's Cooking and Vlog को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को प्रेस करें, आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिलने वाले हैं। और आपके कमेंट भी मुझे बहुत हिम्मत देते हैं, मुझे अच्छा लगता है कि आप कमेंट भी करते हो। तो चलो ठीक है, मैं आपको और बता देती हूँ। इतना स्पॉन्जी बना है एकदम केक के साथ, बिल्कुल भी आप देख पा रहे हो, एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, और सब्जी का भी रस निकल आया है तो चार लेयर का डिजाइन हो गया। ऊपर से कितना सुंदर। अब है ना इसके अंदर कटिंग करेंगे तब देखना कितनी शानदार चीज़ निकलेगी और बहुत अच्छा बना है, एकदम जालीदार। तो बस मैं अभी आपको इसकी कटिंग करके दिखाती हूँ। मेरा तो काटने का भी मन नहीं हो रहा था कि बहुत अच्छा लग रहा था, उसको मैं काट के भी दिखा देती। हमारे जितने लोगों ने खाया था ना, सब लोग कह रहे थे भाई बथुआ आए तो ये ज़रूर बनाना। तो बस अब क्या था, सर्दियों का सीज़न है तो बथुआ थोड़ा ही रह गया हो, जितना भी आ रहा हो तो आप मार्केट से खरीद लाएँ और इसी तरह इस तीन तरह के ढोकले को बनाएं। ना इसमें चटनी का झंझट, ना इसमें सब्जी का झंझट, बस खाओ और मेरी वीडियो को लाइक करो। बथुआ आए तो ज़रूर आप इस वीडियो को बनाना। और एकदम सिंपल नाश्ता है, चाहे सुबह बना लो चाहे शाम बना लो। मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें।